नवस्कार मैं जीशान जाविद आप देख रहे हैं न्यूस नेटवर्क टुडए रीवा की समान पुलिस ने तीन गुना पैसा करने का लालस देकर ठगी करने वाले गिरों के समान पुलिस ने तीन गुना जादा पैसा दिलाने का लालस देकर ठगी करने वाले गिरों के सीएमडी को प्रोडेक्शन वारंट के आधार पर रीवा लाकर पूशनाच की प्राहा पुलिस को उम्मीद है उससे और भी जानकारी मिल सकती है समान पुलिस ने जेल में बन ठगी के आरोपी को रीवा निया ले से प्रोडेक्शन वारंट लेकर 36 गड़ से धोकार ड़री के आरोपी को रीमांट पर लिया है जिससे पूशनाच की जाएगी हम आपको बता दें राकेश कुमार अहिरवार पिता मुन्नलाल अहिरवार निवासी धेडर थाना सुहागी जिला रीवा द्वारा शिकायत की गई थी S.U.S. के इंडिया लिंपेट कंपनी के डारेक्टर सुनीर कुमार तिवारी एवन सीमडी के द्वारा आठ वर्स में पैसा फिक्स करने पर S.U.S. के इंडिया लिंपेट बैंक तुरत तीन गुना भुक्तान करती है इसके अलावा भी अन्ड प्लान ओट के बारे में जानकारी दी गई थी जिससे प्रभावित होकर अन्य लोगों के द्वारा उनके द्वारा लगबग साड़ेक तीन लाख रुपए वर्स 2011 में जमा किये गए थे जिसकी मैचोर्टी 2016 में होने थी पैसा ना मिलने पर फर्यादी काफी परचान हो गए नहरुन अगर ब्रांच पहुँचे तो ब्रांच बंद मिली सुनील तिवारी के इंदोर में घद बना कर रहने लगी जब उन्होंने इसके बारे में बात की तब उनको फिर से एक बार ललच किये गया और कहा गया 2021 तक आप उन्तजार करिये पैसा मिलने की उम्मीद नहीं होने पर पुलिस अधिक्चत का रहलेक महुचकर शिकायत दर्ज कराई समान पुलिस ने शिकायत पर S.E.U.S. के इंडिया लिंटेट कंपणी के डारेक्टर सुनील कुमार तिवारी एवं सीम्डी के वुरुदधारा 406, 424, 343 ताजदारे हिंद का अफ्राद पंजीबत कर विवेशना में लिया इस दौरान जानकारी हुई S.E.U.S. के इंडिया लिंटेट कंपणी का सीम्डी आरूपी कैलास लोधी पिता सूरज लोधी निवासी शिव मंदिल रोड शाजापूर जिलत जेल धमतरी में बंद है जिसे रिमांड में लेनी के लिए नियाले रिवार के प्रोडेक्शन वारेंट जारी कराया गया और जेल धमतरी नियाले के आदेशा नुसार प्रोडेक्शन वारेंट पर 36 गड़ पुलिस दौरा आरूपी कैलास लोधी पिता सूरज लोधी उन अंठावन वर्स निवाशी सिव मंदिर रोड मक्सी थाना मक्सी जिला साजापूर से घटना के संबन में पूर्षताच के लिए पुलिस दौरा आरूपी कर नियाले में पेश किया गया हमने समान थाना प्रभारी निरिक्षक सुनीर गुपता से बात की आईए सुनाते हैं उन्होंने क्या कुछ बताया हूँ राकेश अहिरवार ये धेडर सुहागी निवासी हैं उनके द्वारा कंप्लेंट दर्ज की गई थी कि सस्क कंपनी द्वारा पैसें को आठ साल में तीन गुना करने की बात करके पैसे जमा कराए गया जब मैचिर्टी की बारी आई तो उन्होंने पैसा वापस नहीं किया तब उनके द्वारा कंप्लेंट की गई जिस पर से थाना समान में अपराद पंजी वद्ध किया गया है और इसमें सुनील तिवारी यहां जो ब्रांच मिलेजर थे और यहां का हेट थे उनके विरुद्ध तल्दा था सीमडी इस कंपनी के कैलास लोधी मक्सी थाना जिला शाजापुर के निवासी हैं उनके विरुद्ध अपराद पंजी वद्ध किया गया था और कैलास लोधी के विरुद्ध पूर्व से मद्ध बदेश तता च्छतीस गड़ में छे थानों में अपराद पंजी और ये बरतमान में धमतरी च्छतीस गड़ जेल में बंदत है अपने नियाले के माध्यम से उसका प्रोड़क्शन वाराड के जरिये तलब किया गया और उसका पुलिस रिवान लेके पूछ नाच की गई इस थाना शामान के मामले में कनेक्शन पाया गया और दस्ता वेज इयो डबलू उज्जैन से भी प्राप्ट किये गये हैं वहां भी इनके विरुद्ध अपराद पंजी बद्धों के बिवेशना की जा रही है अभी थाना समान के मामले में शुनील तीवारी की गिरफतारी नहीं हुई है तथा कैलास लोधी की गिरफतारी हो चुकी है और अन्धानों में भी इनके विरुद्ध अपराद पंजी बद्ध हैं ताज़ता इन खबरों के लिए News Network Today से जुड़े रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए और देखते रहिए News Network Today